Hello my dear students, welcome to the YouTube video of City Heart Public School Barabanki. आज Class-5th के बच्चों की General Knowledge की पहली क्लास है। हमारी पहली यूनिट का नाम अराउंड अस है, जिसका अर्थ होता है हमारे चारों तरफ। उसका पहला चैप्टर है होम्स, मतलब घर। तो चलिए अपना चैप्टर स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ है we all have a home to live in. हम सबका एक घर होता है जहाँ हम रहते हैं। There are some common homes too where many people live together. कुछ सामान्य घर भी ऐसे होते हैं जहाँ पर कई लोग एक साथ रहते हैं। Write the name of each of the following home. आपको प्रत्येक का नाम लिखना है। तो चलिए अपना पहला क्वेश्चन देखते हैं कि क्या दिया हुआ है। दिया हुआ है पहले क्वेश्चन में a king lives in a. एक राजा कहाँ रहता है? एक राजा महल में रहता है। तो महल की इंग्लिश क्या होती है? पैलेस। तो क्या हो जाएगा यहाँ पर? पैलेस। आपको ये देखिए यहाँ पर हेल्प बॉक्स दिया हुआ है, इसमें आप चूज कर चूज करके लिख सकते हो कि आपका आंसर क्या है। आपका आंसर इसी हेल्प बॉक्स में से कोई एक होगा। तो चलिए अपना क्वेश्चन टू देखते हैं। क्या लिखा हुआ है? The Red Indians use to live in a. Red Indians कहाँ रहते हैं? रेड इंडियंस रहते हैं विगवैम में। विगवैम किसे कहते हैं? आदिवासियों की झोपड़ी को हम विगवैम कहते हैं। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है विगवैम, देख लीजिए इसे। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री देखते हैं। लिखा हुआ है the soldiers live in a. हमारे सैनिक कहाँ रहते हैं? सैनिक कहाँ रहते हैं? सेनावास में रहते हैं। सेनावास को हम इंग्लिश में क्या कहते हैं? कहते हैं बैरक्स। बैरक्स हो गया। चलिए क्वेश्चन फोर देखते हैं। लिखा हुआ है the gypsies lives in a. Gypsies कौन से लोग होते हैं? जिनका स्थायी तौर पर कोई घर नहीं होता है। तो ऐसे लोग कहाँ रहते हैं? कारवां। देखिए यहाँ नीचे हेल्प बॉक्स में दिया हुआ है कारवां, यही आपको लिखना है। क्वेश्चन फाइव पे देखते हैं the nuns lives in a. जो नन्स होती हैं वो कहाँ रहती हैं? जो नन्स होती हैं वो कहाँ रहती हैं बच्चों? नन्स रहती है मठ में। तो मठ को हम लोग इंग्लिश में क्या कहेंगे? कहेंगे कन्वेंट। क्या कहेंगे? Convent. Coming to question six, the orphans live in a. अनाथ कहाँ रहते हैं? The orphans मतलब क्या होता है? अनाथ। तो अनाथ कहाँ रहते हैं? अनाथ रहते हैं अनाथालय में। अनाथालय को हम लोग इंग्लिश में क्या बोलते हैं? ऑर्फेनेज। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है ऑर्फेनेज।
Coming to question seven, the monks live in a, जो मॉन्क्स होते हैं वो कहाँ रहते हैं? मॉन्क्स मतलब कि जो भिक्षु होते हैं वो कहाँ रहते हैं? हमारे भिक्षु रहते हैं मोनेस्ट्री में। कहाँ रहते हैं? मोनेस्ट्री। देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है मोनेस्ट्री, यही लिखना है आपको, monastery. Then coming to question number eight, a lunatics live in a, lunatic मतलब कि वो लोग होते हैं जो मेंटली अनस्टेबल होते हैं, मतलब कि जो अपने पागल होते हैं उन, उन लोगों को लुनेटिक कहा जाता है। तो पागल कहाँ रहते हैं? पागल खाने में रहते हैं। पागल खाने की इंग्लिश क्या होती है? असाइलम। तो चलिए देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है असाइलम, आप ये लिख दीजिए asylum, A S Y L U M, asylum. Then coming to question number nine, a sick person is kept in a, एक बीमार इंसान को कहाँ रखा जाता है? सिक मतलब बीमार, एक बीमार इंसान को कहाँ रखा जाता है? हॉस्पिटल में रखा जाता है। कहाँ रखा जाता है? हॉस्पिटल में। तो लिख देती हूँ मैं हॉस्पिटल, आप देख सकते हैं हॉस्पिटल लिखा है मैंने, देखिए हेल्प बॉक्स में भी हॉस्पिटल दिया हुआ है। Then coming to question number ten, the boarders live in a, boarders मतलब आवासीय, आवासीय लोग कहाँ रहते हैं? आवासीय लोग हॉस्टल में रहते हैं, मतलब कि हॉस्टल में रहते हैं। देखिए यहाँ पर नीचे हॉस्टल दिया हुआ है, यही लिखना है आपको। तो आपके क्वेश्चंस कंप्लीट हो चुके हैं। यहाँ पर एक दिया हुआ है फैक्ट फाइल, ये पढ़ा देती हूँ मैं आपको। During nineteen twenty and twenty one, nineteen twenty और नाइनटीन ट्वेंटी वन के दौरान in United Kingdom and Ireland, United Kingdom और आयरलैंड में, ये दोनों एक देश की जगह के नाम है, तो यूनाइटेड किंगडम और आयरलैंड में a type of low cost houses were built, एक तरह के कम दाम के घर बनाए जाते थे, with metal floors and concrete block cavity walls, जिसमें मेटल के फ्लोर होते थे और कंक्रीट की बनी हुई वॉल्स होती थी। These were called Addison house, जिन्हें हम एडिसन हाउस कहते थे। These houses were built to provide housing, ये घर सैनिकों को, नाविकों को और विमान के चालकों को घर प्रदान करने के लिए बनाए जाते थे, जो कि वर्ल्ड वार फर्स्ट से अपने घर लौटते थे। तो चलिए बच्चों, आपका ये पेज कंप्लीट होता है, आपका ये चैप्टर कंप्लीट होता है। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। इस चैनल की, इस चैप्टर की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, वहाँ से जाकर आपको डाउनलोड कर कर इस चैप्टर को पढ़ना है। तो चलिए बच्चों, बाय बाय, पढ़ते रहिए, बाय।